छात्रों, आज हम लोग Metallurgy में लेक्चर 15 देखने जा रहे हैं, 15। पिछले क्लास में लेक्चर 14 में आपको बताया गया था बाबू मेरे प्यूरिफिकेशन ऑफ मेटल माने धातुओं का शोधन की प्रक्रिया किन किन मेथड से किया जाता है उसको बताया गया था। तो पहले हम लोग तापीय मेथड देख रहे हैं, ठीक है ना। तो तापीय मेथड में पहला बाबू है दंड विलोदन प्रक्रिया, पोलिंग प्रोसेस, ठीक है ना। तो इस विधि द्वारा कॉपर एंड टिन एसएन का प्यूरिफिकेशन किया जाता है। इसमें स्वयं की ऑक्साइड की अशुद्धि होती है। जैसे मान लीजिए कॉपर का कॉपर ऑक्साइड है सी यू टू ओ, ठीक है ना। इसकी अभिक्रिया हम लोग सी एच फोर गैस से कराते हैं तो कॉपर हमको प्योर कॉपर मिलता है और C O two H two O vapour के रूप में उड़ जाएगा। ऐसा ही एस एन ओ टू खुद का ऑक्साइड है, सी एच फोर से कंबाइन करके S N gas C O two और एच टू ओ, ठीक है ना। इसमें क्या होता है, कंटेनर में मोल्टेन अवस्था में, गलित अवस्था में धातु को लिया जाता है और इसके ऊपर चारकोल पाउडर की परत होती है ये। और ये जो देख रहे हैं आप डंडा पोल, ये ग्रीन वुड पोल, लकड़ी का हरा ग्रीन, ठीक है ना, कच्चा ग्रीन क्या है, ये लकड़ी है, पोल है, ठीक है ना। तो इसमें क्या होता है वो चारकोल पाउडर की परत शुद्ध धातु को वायु के कांटेक्ट में आने से रोकती है, ठीक है ना। ये जो आपका लेयर है, चारकोल की लेयर जो है पाउडर फॉर्म में, ये ना जो ये मोल्टन अवस्था में धातु है, ये वायु के कांटेक्ट में आने से क्या करती है, रोकती है, एवं ऊष्मा बाहर जाने से भी रुक जाती है, ठीक है ना। इनसे ऊष्मा नहीं निकलती है, स्पष्ट ना। तो ये होता है बाबू दंड विलोदन प्रक्रिया। दूसरा है बाबू इसमें द्रवण विधि, लिक्विएशन मेथड चाहे लिक्विफिकेशन मेथड। इस विधि का उपयोग कम गलनांक वाली धातुओं के लिए किया जाता है। जैसे कम गलनांक वाली धातु P B lead, S N tin, B I bismuth, antimony S B, clear ना। इसमें देखिए क्या होता है छोटू, इसमें मेरे भाई क्या करते हैं ना, ये एक टर्म पढ़ लीजिए, धातु एवं अशुद्धि के गलनांक माने मेल्टिंग पॉइंट एमपी भिन्न भिन्न हो तो इस विधि का उपयोग किया जाता है। तो लिक्वि-, लिक्विएशन मेथड का भी इस्तेमाल करेंगे जब गलनांक धातु और अशुद्धि में क्या हो, डिफरेंट हो, ठीक है ना। तो इसमें क्या करते हैं, इम्प्योर ब्लैक इम्प्योर लेड लिया गया है, ठीक है ना। इस हीटर है, ये हीटर से इसको क्या किया जाता है, पिघलाया जा रहा है। तो जाहिर सी बात है जो लेड है धातु, ये इसका क्वथनांक गलनांक क्या है, सॉरी गलनांक मेल्टिंग पॉइंट क्या है, अशुद्धि से कम है, तो जाहिर सी बात है ये गल गया, गलित अवस्था में होकर इधर के तरफ आ जाएगा। तो यहाँ पर जो गलित पीबी मिला है ये प्योर फॉर्म में होगा, ठीक है ना। इसको हम लोग कह सकते हैं ये हीटर है, इसको बोल सकते हैं ओपन हीटिंग स्लोपिंग है ये, ठीक है ना। और फर्नेंस ढालवा भट्टी है, ये ढालवा भट्टी है, ठीक है ना, ये ढालवा भट्टी। यहाँ पर जो इम्प्योरिटीज़ है सॉलिड फॉर्म में ये रुक जाएगी, ठीक है ना। इसमें स्पष्ट ही लिख दिया गया है मेरे भाई कि इस विधि में अशुद्ध धातु को उसके गलनांक माने मेल्टिंग पॉइंट से उच्च ताप पर ढालवा भट्टी गर्म किया जाता है, जिससे शुद्ध धातु पिघल कर नीचे आ जाती है एवं अशुद्धि ठोस अवस्था में अलग कर ली जाती है। नेक्स्ट है, तीसरा है भाई मेरे आसवन विधि, डिस्टाइलेशन मेथड, ठीक है ना। इस विधि का उपयोग कम क्वथनांक बॉइलिंग पॉइंट वाले धातुओं के शोधन प्रक्रिया में की जाती है, जैसे जिंक, कैडमियम, एच जी, पारा, ठीक है ना। इसमें देखिए बाबू, ये विधि धातु एवं अशुद्धि के, धातु एवं अशुद्धि के भिन्न भिन्न क्वथनांक पर आधारित है। जैसे जिंक का हमको प्रभाजी आसवन कराना है, डिस्टाइलेशन ऑफ जिंक, तो जिंक का बॉइलिंग पॉइंट 9 से 10 डिग्री सेल्सियस होता है और उसमें जो अशुद्धि के रूप में कैडमियम, लेड और आयरन है, तो कैडमियम का बॉइलिंग पॉइंट सात सौ सड़सठ, ठीक है ना, और लेड आयरन का 1500 डिग्री सेल्सियस। तो अब क्या करते हैं, इसको गर्म करते हैं। तो गर्म करते हैं ना बाबू, तो गर्म करते हैं, जाहिर सी बात है इसको हम गर्म कर रहे हैं, मान लीजिए हम बाबू सात सौ सड़सठ डिग्री सेल्सियस पर गर्म कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर कैडमियम क्या हो जाएगा, गल जाएगा, वाष्प अवस्था में आ जाएगा, अलग हो जाएगा कैडमियम यहाँ से। अब इसका तो दोनों का क्या है क्वथनांक, और इसका भी क्वथनांक क्या है, ज़्यादा है ना इनसे, तो ये अलग, इससे ज़्यादा है ना इस सब का, तो ये तीनों अलग हो गया, ठीक है ना। अब ये वेपर अवस्था में, तो इसको अलग कर लेंगे। फिर इसको लेकर के गर्म कर रहे हैं हम 910 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा, तो इसका बॉइलिंग पॉइंट है ना, तो जाहिर सी बात है यहाँ से जिंक वेपर अवस्था में गल जाएगा, ये अलग हो जाएगा और ये सॉलिड फॉर्म में ये अलग हो जाएगा। तो हमको क्या मिल गया बाबू, जिंक। क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखते तो छोटू, नेक्स्ट है वाष्प परवस्था परिशुद्धन, वेपर फेज रिफाइनिंग, ठीक है ना। ये दो मेथड में होती है, मोन्ड्स प्रोसेस और Van Arkel method. Mund's process में निकेल को लेते हैं और कार्बन मोनोऑक्साइड को 50 से 60 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करते हैं, तो एक कॉम्प्लेक्स बनता है जो वोलेटाइल कंपाउंड होता है।
और इस कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को हम लोग दो सौ से दो सौ तीस डिग्री सेल्सियस पर गर्म करके निकेल को अलग कर लेते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड को अलग कर लेते हैं। जो ये निकेल प्राप्त होता है ये एकदम प्योर होता है और यहाँ पर इम्प्योर निकेल होता है, ध्यान रहे। वन आर्केल मेथड में टिटानियम, जिक्रोनियम, हाफनियम का मतलब यहाँ से हम प्यूरिफाई करते हैं। टिटानियम को, अशुद्ध टिटानियम को लेते हैं आयोडीन के साथ दो सौ पचास डिग्री सेल्सियस पर गर्म करते हैं तो एक कॉम्प्लेक्स टी आई आई फोर बनता है। फिर कॉम्प्लेक्स को लेकर के हीट करते हैं चौसठ चौदह सौ डिग्री सेल्सियस पर टिटानियम अलग हो जाता है और आयोडीन अलग हो जाता है। ये जो टिटानियम मिलता है मेरे को क्या मिलता है, प्योर मिलता है। तो यहाँ पर लिखा गया वाष्प परवास्ता परिशोधन में शुद्ध धातु वाष्पशील यौगिक मध्यवर्ती के रूप में बनती है, जबकि अशुद्धियाँ अक्रिय रूप में रह जाती हैं एवं उच्च ताप पर वाष्पशील यौगिक वियोजित होकर शुद्ध धातु प्रदान करती है। ठीक है ना। तो ये बाबू था आज का लेक्चर नंबर आपका 15। ठीक है ना। इसके आगे हम अगले क्लास में कंटिन्यू करेंगे। Thank you.